मेरा खाना बनाने का तरीका अलग है, थोड़ा हटके है, मैंने पूरी जिन्दगी बस मीट और तीन सबजियां खाई हैं, खाना बनाना मैंने खुद सिखा है, मुझे नहीं पता था कि एक दिन खाना बनाना मेरे लिए एक जुनून बन जाएगा मेरे घर में सभी खाना बनाते हैं बेंगोली खाना जो मैं अपने साथ लाई हूँ वो हमें पीडी दर पीडी विरासत में मिला है और मैंने हर पल कुछ रचनात्मा करने की कोशिश की है 31 साल की उम्रों में मैं हर स्वाद लेने की शक्ती खोच चुकी थी धीरे धीरे सब वापस आया और मुझे जाइकों की एक नई दुनिया दिखी और खाने के बारे में वो समझ में आया जो अब तक नहीं पता था इस सीजन में जितने भी प्रतियोगी आए हैं सबकी अपनी अपनी एक अलग कहानी है मैं आधी टाइवानीज, आधी बॉमेज और आधी चाइनीज हूँ और मुझे फ्रेंच पेस्ट्री बनाना बहुत पसंद है उन्हें खुद के प्रती इमानदार रहना है और बस अपने दिल की सुननी है लोगों को खाना खिलाना और उन्हें खुश रखना मुझे पसंद है मैं कुछ सुन्दर बनाना चाहती हूँ और खाना बनाना मेरे लिए जैसे प्यार की भाशा है इस साल प्रतियोगियों का दिल, उनका जज़बा और जोश सच में बेमिसाल है जब कोई अपने दिल की सुनता है तो कुछ जादू ही होता है